इस ऑर्डर टाइप को इस्तेमाल करते हुए हम स्टॉप लॉस प्राइस भी मेंशन करेंगे, टारगेट प्राइस भी एंड ट्रेलिंग एसएल भी। जैसे मान लीजिए प्रीमियम 52 से 54 हो गया तो स्टॉप लॉस भी 47 से 49 आ गया। ओके, वैसे ही 46 जब होगा तो 51 में हो जाएगा आपका stop loss. Two point jump price हमने मेंशन किया, तो जैसे ये 114 जाएगा तो हमारा स्टॉप लॉस 98 से 100 हो जाएगा। 115 आ गया। अभी हम अगर देखें स्टॉप लॉस 101.60 आ चुके हैं। हेलो गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम Trailing Stop Loss के बारे में बात करेंगे। Angel One की मोबाइल एप्लीकेशन में हम Trailing Stop Loss को इस्तेमाल करते हुए लाइव ट्रेडिंग करने वाले हैं। Trailing Stop Loss होता क्या समझते हैं। मान लीजिए आपने कॉल या पुट को परचेज किया 50 प्राइस में, आपका एग्जीक्यूशन प्राइस है 50, 50 प्राइस में आपने बाय किया, आपने स्टॉप लॉस रखा 5 पॉइंट दस मिनट 45 में आपने स्टॉप लॉस रख दिया और इस पोजीशन के लिए आपने ट्रेलिंग जंप प्राइस मेंशन की दो पॉइंट। इसका मतलब क्या है, आपका एग्जीक्यूशन प्राइस है यानी 50 से जैसे ही प्राइस दो पॉइंट जंप करेगा, दो पॉइंट आगे बढ़ेगा 52 होगा, वैसे ही आपका स्टॉप लॉस 45 से जंप होकर 47 हो जाएगा, दो पॉइंट स्टॉप लॉस भी Trail हो जाएंगे। फिर जैसे मान लीजिए प्रीमियम 52 से 54 हो गया तो स्टॉप लॉस भी 47 से 49 आ गया। ओके, वैसे ही 46 जब होगा तो 51 में हो जाएगा आपका स्टॉप लॉस। लेकिन मान लीजिए अभी प्रीमियम 56 से 54 हो गया, यानी दो पॉइंट फिर से ड्रॉप हो गया, लेकिन इस टाइम आपका स्टॉप लॉस स्टिल 51 में ही इंटैक्ट रहेगा, नीचे नहीं गिरेगा, राइट। ये होता है trailing stop loss. Option trading के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है और वो कैसे आप प्लेस कर सकते हो Angel One की मोबाइल एप्लीकेशन में, हम लाइव ट्रेड करके देखने वाले हैं। सबसे पहले आप लॉगिन कर लो। Angel One का अकाउंट अगर नहीं है तो बिल्कुल पांच मिनट के अंदर फ्री में अकाउंट ओपन कर सकते हो, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं यहाँ पे लॉगिन कर चुका हूँ, वॉच लिस्ट में जाके यहाँ पे जो ऑप्शन है ऑप्शन सेगमेंट को मैंने यहाँ पे आ चुका हूँ। ओके, और यहाँ पे मैं अभी ट्रेड करने वाला हूँ, राइट। यहाँ पे अगर देखें एक भी ट्रेड नहीं की, फाइव थाउजेंड रुपीज को मैंने यहाँ पे ऐड किया अभी ट्रेड करने के लिए ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ। ओके, चलो आज है फिन निफ्टी का एक्सपायरी। फिन निफ्टी का अगर आप क्लिक करेंगे, फिन निफ्टी का charts, option chain, Y analytics, ये सारे चीजें यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे कि अभी मान लीजिए मुझे फिन निफ्टी में ट्रेड करके आपको दिखाना है, तो फिन निफ्टी को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया। ओके, चार्ट अगर देखना है तो चार्ट को मैं यहाँ पे क्लिक करके देख सकता हूँ। चार्ट एक बार देख लेते हैं कि चार्ट में क्या देखने को मिल रहा है। अभी चार्ट अगर देखिए, चार्ट लुक स्लाइटली बुलिश, राइट। आप देख सकते हैं ओपनिंग के बाद एक बुलिशनेस देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे एक बाय करना चाहूंगा, तो चलो मैं यहाँ पे सिंपल बाय कर लेता हूँ and in the money prefer करना पसंद करूंगा। 51 के आसपास चल रहा है। So let's see one lot में कितना लग रहा है। अभी मार्केट प्राइस में हम बाय कर लेते हैं टू थाउजेंड समथिंग। यहाँ पे हो चुका है पच्चीस, आप देख सकते हैं। अभी क्या है, हम करेंगे stop loss place. Stop loss place करने के लिए यहाँ पे स्टॉप लॉस बटन पे क्लिक करना होता है। यहाँ पे देखिए trigger price and limit price. अगर मान लीजिए स्टॉप लॉस रखना चाहता हूँ 46, तो ट्रिगर प्राइस थोड़ा ऊपर होना चाहिए, यानी 47 या 46.5। ओके, एंड लिमिट प्राइस मैंने 46 कर देता हूँ। इस तरह हमको करना है स्टॉप लॉस प्लेस।
इस तरह हम Stop Loss को प्लेस कर सकते हैं। लेकिन हमको क्या करना है, Trailing Stop Loss प्लेस करना है। तो चलो इसको मैं अभी कैंसिल करके इस पोजीशन को स्क्वायर अप करता हूं एंड Trailing Stop Loss को प्लेस करके दिखाता हूं। आप एक ही साथ जब आप Entry लेंगे उसी टाइम आप Trailing Stop Loss प्लेस कर सकते हो, टारगेट को भी सेट कर सकते हो, Stop Loss को भी, तीनों चीजें एक ही साथ कर सकते हो। चलो मैं लाइव करके दिखाता हूँ। ओके, अभी मैं यहाँ पे आ चुका हूँ एंड और एक इन द मनी कॉन्ट्रैक्ट को मैं ऐड करूंगा। तो ऑप्शन चेन पे क्लिक करता हूँ एंड ऑप्शन चेन पे यहाँ पे 20,850 जो इन द मनी है उनको मैं यहाँ पे बाय करना चाहूँगा। चलो सबसे पहले इंट्राडे सिलेक्ट करके जस्ट वन लॉट एंड यहाँ पे देखिए स्मार्ट ऑर्डर्स है, यहाँ पे आप टैप करो एंड रोबो ऑर्डर को ओपन कर दो, यहाँ पे सारे चीजें मिलेगा। इस ऑर्डर टाइप को इस्तेमाल करते हुए हम Stop Loss प्राइस भी मेंशन करेंगे, टारगेट प्राइस भी एंड ट्रेलिंग एसएल भी। अभी जैसे कि मैं जिस प्राइस में Entry लूंगा 110 में मैं Entry लेने वाला हूँ, यहाँ पे Stop Loss प्राइस में 96 रखना चाहता हूँ एंड टारगेट प्राइस 150। ओके, ये हो गया हमारा target and SL. And trailing SL मैं यहाँ पे दो पॉइंट का दे देता हूँ, दो पॉइंट या फाइव पॉइंट जो भी है आप अपने हिसाब से रख सकते हो। एंड इस ऑर्डर को कर देता हूँ place. Five thousand rupees margin requirement पड़ रहा है। इसका ऑर्डर सेक्शन में मैं क्लिक करूंगा एंड ये देखिए ये ऑर्डर एग्जीक्यूशन नहीं हुआ है, पेंडिंग में पड़े हुए हैं, क्योंकि हमारा Entry जो ऑर्डर है वो वन वन जीरो। सो अभी भी देखिए एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, तो मैं इसको मॉडिफाई कर देता हूँ। इस तरह मॉडिफाई भी कर सकता हूँ एडिट ऑर्डर में क्लिक करके। अभी 110 था हमारा Entry, 112 कर देते हैं ताकि जल्दी एग्जीक्यूट हो जाए। और ये देखिए एग्जीक्यूट हो चुका है और जैसे ही एग्जीक्यूट हुआ ऑटोमेटिकली हमारे Stop Loss एंड टारगेट यहाँ पे प्लेस्ड हो चुका है। Stop loss 98 and target 152। तो अभी जो Trailing Stop Loss का जो कॉन्सेप्ट है ये कब काम करने स्टार्ट करेगा, हमारा बाइंग प्राइस क्या है, एग्जीक्यूशन प्राइस 112, देख सकते हैं एवरेज बाइंग प्राइस यहाँ पे दिख रहा है 112। तो जैसे ये 112 प्लस 2, 2 पॉइंट जंप प्राइस हमने मेंशन किया, तो जैसे ये 114 जाएगा तो हमारे Stop Loss 98 से, यहाँ पे देखिए 98 है ना, 98 से ये 100 हो जाएगा। तो अभी हम इंतजार करेंगे 114 का, 113 पॉइंट समथिंग आया था एलटीपी, 114 जैसे ही होगा ये देखिए 100 हो जाएगा। 115 आ गया। अभी हम अगर देखें Stop Loss 101.60 आ चुके हैं। 60 क्यों? बेसिकली देखिए ये 116 को भी टच किया, दैट्स मीन 102 होना चाहिए था, लेकिन 101.60। कभी कभी क्या होते हैं जब ये Trail होते हैं, Trail होने के बाद फाइनल प्राइस लगभग अप्रॉक्स उन्हीं के आसपास होते हैं। 102 होना चाहिए था लेकिन 101.60 थोड़ा सा नीचे यहाँ पे हो गया, लेकिन ये ऑटोमेटिक हुआ, हमने मॉडिफाई नहीं किया, इसे कहते हैं ट्रेलिंग एसएल।
राइट। तो अभी अभी प्रीमियम देख सकते हैं 116 चल रहा है, तो 116 से 118 जब जाएगा तो अब ये ऑटोमेटिक हमारा जो Stop Loss है 101.60 यहाँ से भी दो पॉइंट अभी Trail होके आगे बढ़ जाएगा। ओके, अगर मान लीजिए Stop Loss है प्लेस्ड है, Target Placed है, लेकिन आप चाहते हैं इंस्टेंट एग्जिट करना, प्रॉफिट एंड लॉस जो भी चल रहा है आप एग्जिट करना चाहते हैं, एग्जिट कैसे करें? जैसे कि देखिए मैं यहाँ पे एग्जिट कर रहा हूँ, क्या बोल रहा है, for advance trades you can exit only from the open order tab. यहाँ पे एग्जिट नहीं हो पाएगा, 117 समथिंग हाँ बनाया था, लेट्स सी 119, तो देखिए अभी क्या हो गया 105.05 यहाँ पे Stop Loss Trail हो गया। अभी देखिए 200 समथिंग प्रॉफिट चल रहा है, मैं एग्जिट करना चाहता हूँ ऐसे पोजीशन टैब से तो मैं एग्जिट नहीं हो पा रहा हूँ, तो सिंपल यहाँ पे कैंसिल जो बटन है, कैंसिल बटन पे क्लिक करूंगा और कैंसिल कर दूंगा लाइक दिस, एंड ये देखिए कैंसिल हो चुका हूँ एंड 168 रुपीज़ हमारा यहाँ पे हो चुका है प्रॉफिट। तो इस तरह हम ट्रेलिंग एसएल को प्लेस कर सकते हैं। ट्रेलिंग एसएल के थ्रू अगर आपको इंस्टेंट एग्जीक्यूट करना है तो कैसे करें, चलिए मैं बैंक निफ्टी में वन मोर Trail लेके दिखाता हूँ। बैंक निफ्टी में मैं यहाँ पे चलो एक ओटीएम को परचेस करता हूँ लाइक दिस कॉल ऑप्शन का एंड वन लॉट, और यहाँ पे रोबो ऑर्डर को मैं इंस्टेंट सेलेक्ट कर लूँगा। एंड अभी मान लो मुझे इंस्टेंट मार्केट ऑर्डर में बाई करना है, मार्केट ऑर्डर यहाँ पे अनेबल नहीं है, मार्केट ऑर्डर काम नहीं करते, तो मैं यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा प्राइस मेंशन कर दूंगा, लाइक वन सिक्स जीरो चल रहा है, one seven zero, one six five, okay. यहाँ पे मैं Stop Loss मेंशन करना चाहूँगा one four zero and two hundred, ऐसे मैंने टारगेट दे दिया। एंड जंप प्राइस यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया फाइव, फाइव मतलब पाँच पॉइंट ऊपर जाएगा तब। तो चलो यहाँ पे मैं, तो ये देखिए इंस्टेंट यहाँ पे बाय हो चुका है, Entry ले चुका हूँ एंड ऑटोमेटिक यहाँ पे Stop Loss प्लेस्ड हो चुका है, टारगेट भी प्लेस्ड हो चुका है। तो अभी क्या है, यहाँ पे जैसे ही ये 158.25 हमारा एग्जीक्यूशन प्राइस है, तो पाँच पॉइंट आप जाना पड़ेगा। सो 158 प्लस 5 यानी 163.25 जैसे जाएगा तो अब हमारा Stop Loss भी 5 पॉइंट यहाँ पे अबव आ जाएगा, 133 से 138 हो जाएगा, ठीक है। 161 आ चुका है, 38 के आसपास प्रॉफिट हो रहा है अभी। सो गाइस दैट्स इट. इस वीडियो में हमने देखा किस तरह आप Stop Loss को Trail करके ले जा सकते हो, अपना प्रॉफिट को लॉक करके चल सकते हो। एंड साथ में हमने ये भी देखा कि Entry के टाइम एक ही साथ में Stop Loss एंड टारगेट को कैसे प्लेस किया जाता है Angel One में रोबो ऑर्डर के थ्रू। आई होप आपको वीडियो पसंद आए होंगे। अगर पसंद आया तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए इंस्टेंट नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पर। इस ब्रोकर के अकाउंट opening लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। थैंक यू, मिलते हैं कल।